बारिश का पूरा मौसम निकल गया और आप इंतजार ही करते रह गए, आपने अपने गुड़हल के पौधे से एक भी फूल नहीं लिया। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम लेकर आए हैं कुछ ऐसे fertilizer जिनसे आपके गुड़हल के पौधे फूलों से भर जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस पौधे की केयर के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, सामने जो गुड़हल का पौधा आप देख रहे हैं, पौधा पूरी तरह से हेल्दी है और चारों तरफ फैला भी हुआ है। ये केवल मैंने 12 इंची के गमले में लगाया हुआ है, जो कि पौधे पर आप फूल देख पा रहे हैं, काफ़ी सारे इस पर फूल भी आए हैं और कुछ बड्स भी निकले हैं। तो दोस्तों, इस पौधे की एक और मैंने वीडियो डाली हुई है, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यदि आपने अभी तक वो नहीं देखी है तो आप उसे जाकर देख सकते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इस पौधे पर देखिए फूल तो आए हुए हैं और ढेर सारे आपको बड्स भी नज़र आएंगे। तो दोस्तों, अब हम इसकी केयर के बारे में जानेंगे। इसे सबसे ज़्यादा फूल पाने के लिए हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहले दोस्तों, इस पौधे के लिए धूप ज़रूरी है। जितनी ज़्यादा इस पौधे पर धूप पड़ती रहेगी उतनी ज़्यादा इस पौधे की ग्रोथ बढ़ती रहेगी। तो आप देख पा रहे हैं पौधों पर कुछ फूल आए हुए थे, कुछ फूल देखिए खिलकर ये मुरझा चुके हैं, तो ये कल के फूल थे। कुछ आज फूल खिले हुए हैं वो धूप की वजह से, क्योंकि धूप में जितना पौधा रहेगा उतना ही हेल्दी रहता है। अब दूसरी बात हम कर लेते हैं दोस्तों, आप जो इस पौधे की जो मिट्टी देख पा रहे हैं यानी सॉइल मीडिया, सॉइल मीडिया पौधे की आपको बराबरी रखनी है। तो जैसे कि आप इस पौधे की सॉइल मीडिया को देख ही पा रहे होंगे, जब सॉइल मीडिया बराबरी रहेगी तो हमारे पौधे की ग्रोथ तेज़ी से बढ़ने लगेगी। यदि इसमें हम पानी की ज़्यादा नमी रखें तो पौधे की रूट यानी जड़, उनका गलने का ज़्यादा चांसेस बन जाता है। तो आपको क्या करना है, ये विशेष ध्यान रखना है, कभी भी अपने पौधे को ज़्यादा पानी मत देना। और यदि बारिश का मौसम है अभी, तो दोस्तों आपको करना क्या है, अपने जो कि गमला है उसका ड्रेनेज होल उसको खोल के रखिएगा, ताकि बारिश हो उसका ओवर वाटरिंग उससे निकल सके। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये पौधे की कुछ लंबाई ज़्यादा है, करीबन इसकी 4 फुट के करीब बैठेगी। तो आप चाहते हैं कि हमारा पौधा तेज़ी से बढ़ने लगे और ज़्यादा हमें फूल दे, तो दोस्तों आप आसान तरीके से ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, फिर मैं आप लोगों को वो fertilizer बनाकर बता ही देता हूँ किस तरह से हम अपने पौधे से ज़्यादा फूल ले सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, सामने जो आप देख रहे हैं, ये मैंने एक प्लास्टिक का बर्तन लिया हुआ है, उसमें मैंने पानी भर लिया। ये जो आप मेरे हाथ में देख पा रहे हैं, ये मैंने चावल लिए हुए हैं। इन चावलों से ही हम Organic fertilizer बनाना बताएंगे आपको। तो आपको करना क्या है कि जब हम लोग अपने घर में चावल का यूज करते हैं तो उसका पानी बचता है, यानी उन चावलों को धोते हैं तो उसे ही हम अपने पौधों में यूज कर सकते हैं। इससे बहुत ही हमें अच्छा अपडेट मिलता है। तो दोस्तों, इसके अलावा जो दूसरी चीज़ ली हुई है, ये मैंने सरसों की खली ली हुई है, जिसे हम मस्टर्ड केक fertilizer के नाम से जानते हैं। ये गाय भैंसों के तबेले में आसानी से मिल जाती है। आप इसे बाज़ार से भी खरीदेंगे तो भी बहुत ही आसान तरीके से आप इसे प्राप्त कर पाओगे। तो दोस्तों, ये मैंने थोड़ी सी यहाँ पर ले ली है और इस पानी में मैंने डाल ली है।
और डालने के बाद में दोस्तों अब हम इसे करीबन चार घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। चार घंटे बाद इसमें जो इसका अपडेट सामने निकलेगा वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो चलिए दोस्तों, हम चार घंटे बाद मिलते हैं आपसे। ये देखिए दोस्तों, पूरे चार घंटे के बाद में यह fertilizer बनकर तैयार हो चुका है। अब ये मैंने हिला लिया है। अब इसको हम अपने पौधों में यूज कर सकते हैं आसानी से। तो देखिए चार घंटे बाद कुछ आपको कुछ इस तरह का ये नज़र आएगा। तो चलिए दोस्तों, इस fertilizer का हमारे पौधे पर बहुत ही अच्छा अपडेट मिलता है। इससे हमारे पौधा हेल्दी भी बना रहता है और पौधे पर ज़्यादा फूल आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस पौधे में मैं जल्दी से इसे डाले देता हूँ। जब भी आप कोई fertilizer या कोई खाद डालें पौधे में तो आपको एक जगह बिल्कुल भी नहीं डालना है, या आप ज़्यादा fertilizer डालें तो आप चारों तरफ ही डालें तो ही बेहतर है। तो दोस्तों, ये fertilizer मैंने आपको डालकर बता दिया है और आपके पौधे पर केवल दो ही दिन में इससे आपको अच्छा ही अपडेट मिलेगा। तो दोस्तों, आप अपने पौधे से ज़्यादा इस तरह से फूल ले पाएंगे। इसे नर्सरी वाले भी यूज करते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो अवश्य पसंद आई होगी। चैनल पर आप पहली बार आए हुए हैं तो मेरा आपसे पुनः अनुरोध है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि अन्यथा लोगों को यह जानकारी मिल पाए। तो अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। Thank you.